पुली की तरह से शियों पो बैन नी क्यों नी कर दिया रहा था कि आप हच्चे लिए नहीं आ सेखते हैं आप काफी नहीं? हम भुष्टे गुगजारें हम पतुर बैन नहीं हैं छोड़िये इन बातों को इन बातों से सबाही के अलावा और कुछ होने वाला नहीं है मौलाना अश्चा फली थानुई साब बहुत हकी मुलमत बहुत मशूर आदे हैं हाट जर्ण किताब उनकी प्षेली है उनके किताब हुकुक अले बाद उसमें रिवायत मुझूद है मैंने खुद परही है कियामत के मैदान में दो बक्रे आएंगे एक बक्रा होगा सींग वाला और एक बक्रा होगा बगएर सींग का इस दुनिया में भी ये बक्रे रहे होंगे एक सींग वाला और एक बगएर सींग का अब जानवर मिया जानवर है उस सींग वाले बक्रे में उस बेसींग के बकरे के पेट में सींग भोग दिया होगा यह आप पर जाजी हम उद्दों ने पार हुकुल इबाद नामे किताब का तो अल्ला उन दोनों बकरों को ख्यामत में जिंदा करके दाएगा और जिस बकरे के सींग भोगा गया था उसके स्विंग पैदा किया जाए का अपना इंतिकाम ले ले और जब वो अपना इंतिकाम ले लेगा तो दोनों को हुक्म दिया जाएगा कि बस तुमा काम खतम होगी अब मिट्टी में तब्दील हो जाएगा तुमारा कोई हश्टनर्श रसाब किताब नहीं है बकरा भी अगर एक बकरे के सींग भोगेगा तो उसका भी खिसास लिया जाएगा ये सांड जग दूसरों को मारते खिद रही है कैसका खिसास ना होगा कोई हो, मैं किसी फिर्खी की बात नहीं करना हूँ फिर्टिस इम्रा कोई तालुक ही नहीं मैं तो मुसल्मानों गी बात करना हूँ, ये किसी फिर्खी साल लोगते हूँ मेरे अजीज़ों अभी वो जावेद इर्बाल मनहूस मलून लाहूर का जिसने सौ मासूम बच्चों को गतल किया देखें ना आप ये जब फिजा में जल्म रायक होता है तो इनसान इस हद तक जालिम हो जाता है सौ मासूम बच्चों को एवो सुनी बच्चों शिया बच्चों मासूम बच्चे हैं भाई प्यारे प्यारे बच्चे उनको गतल किया अब फोग्म क्या होगा सौ मरत वा फासी दी जाएगी अब इस सो मरत अब कैसे फासी दी जाएगा? सो मरत अब कैसे फासी दी जाएगा? जिसके सो मरत बाद दीगी हो तो मर गया तो अलफाद ये इस्तेमाल की जाते हैं कि सो मरत बाद फासी दी जाएगी हमारा हुक्म ये है मगर ये अमल हो इन्य सकता है देफांसी बाकर तादी मरा और मरने के बाद दो दूसरी हुकुमत में गया इसलिए अल्लाँ ने कियामत के दिन का फैसला अपने हाथ से रखा वहां ये सुरत आल होगी कि ऐसे जालिमों को जहन्नम में जला कर मारा जाएगा और फिर जिन्दा किया जाएगा और फिर जलाया जाएगा और फिर जिन्दा किया जाएगा और फिर जलाया जाएगा ये सिरसला चलता रहेगा सुबह कियामत तक ये भी कुरान का एक मोजिज़ा है बस आखरी बास सुन लीजे कैसे जालिम जब जहन्नम जराए जाएंगे तो इशाद अलाए चाहिए परेज़ नहीं समझ सकता कोई कुरान को ख़दा की खसम नहीं समझ सकता इशाद उता है कुल लमा नजर का जलूदुहुम बद्दल्लाहुम जलूदन गईरहा लेजूकुल अधाब ऐसे जाली जहने उड़ा जाएंगे तो जहने में जाते ही जल कर खाक हो जाएंगे मगर जल कर खाक होंगे अधर हम उनके जिसम पर नई खाल पैदा कर दिए नेजूकुल अधाब ताकि अधाब का एहसास उनको मुस्रसर रहे जो पुरान में 15 सो बरस पहले बात चाही थी अब मैं आप से पूशा चाहता हूँ जाता वज़ू की लिए जिवाब के इंजेक्शन लगता है तो आपको तक्रीश कहां पर महसूस होती है खाल में जब गोश्ट के अंदर कच्चने के अंदर के जो बाड़ी के हज़ञा है उनको एहसास नहीं होता पुरान में रिख यहनि यह कहला जब उनकी हड़दियां जलेंगे तो हड़दियां बदल देंगे जब उनके मसल्स जलेंगे तो मसल्स बदल देंगे गुरान करा इधर खाल जली और नहीं खाल पैदा हो भी ताकि तक्जीश का इसास मसल्सल होता रहे बस बादर मुसीर यह सब कहाए कि दलीले हैं कोई अगर किसी को काफिर कहे आप उसकी बात का बहुत तुरा मानिए इसलिए कि आपको काफिर वही कहेगा किसी को काफिर वही कहेगा जो मसल्मान होगा मगर जाहिल होगा और जाहिल काफिर से बगतर मैं नहीं कर रहा हूं कुरान कह रहा है जाहिल काफिर से बगतर चुँँ इसलिए के पूरे कुरान में झाहे मुगे कही नी दिखा सकते हैं कि रसुल से कहा ज्याओ के वाा आरिज onil kafirin काफिरों से मुओ मोर लीजे मगर जाहिलों के लिए इस अरषारिद है के वाा आरिज अनिल जाहिली जाहिल काफिर से से बत ही लग ई HOW फ प बात ही लगिये लेक्व बात है अरे इन्सान की जान को आप जाने दीजिए वो हुर जिसका जिकरमने के असाथ के सामने जब उसका लशकर आया है आप जानते हैं करबला के मैदान में के इमाम के बाता सिपाईयों ने जो तीन दिन के भूके प्यासे थे लशकर यरीदे गए हजार सिपाही काट कर डाल दिये थे तो जब बहत्तर सिपाही कम से कम तीस हजार के लशकर से जम कर मकाबला कर सकते हैं और उसके हजारों का सकते हैं तीन दिन की भूक और प्यास के बाद तो इस वर तो पोजिशन रिवर्ट चाएए इस वर तो हुसायन के सिपाही चेरों से राभ हैं और के सिपाही प्यास से कम जोर है तो यहां तो जंग की स्टेटरिय यह थी कि हमला कर रहों खतम कर दे मगर इमाम क्या कहते हैं इमाम कहते हैं कि मुझे तुम्हारी प्यास नहीं देखी जा रही तुम मेरे दुश्मन सही लेकि मैं तुम्हारी जान बचाओंगा चाहे इसके बाद मेरी जान खस्रे में पढ़ जाए अरे मुसल्मानों समझो खुदा के लिए रसूल का वास्ता सहाबे कराम का वास्ता एहल बैत अथार का वास्ता जिस रासे में तुम चल लो यह गलत रास्ता है यह इसलाम के रास्ता नहीं है इसलाम में जान की बहुत अहमियत है तो हुसायन ने खून के प्यासों की प्यास बुजा कर ये बताया कि इंसान के जान की आमियत क्या है अब मुझे शायद अर्च और चुगा हूँ गोड़ों की जबाने निकले में इसी ये मरे जा रहे हैं जानों और बुचारे हैं इनकी क्या खता है इनको पानी प्लाओ तो लोगों ने का कि मौला इनने पानी प्ला देंगे तो सिर्थ बच्चों के लिए पानी में बच्चे गा अब एक तरफ गोड़े हैं एक तरफ इमाम के बच्चे हैं ये शराफत नफ्स इनसानी रेखे या एक तरफ गोड़े हैं और एक तरफ इमाम की अपने बत्के हैं और बेकर सैदानिया हैं और इमाम कहते हैं कि मेरा अल्ला हमालिक है मैं इनकी प्यास को